जिला पंचाय चुनाव में वोटर लिस्ट उपलत कराने के नाम पर उमीदवारों से अव्यद वसूली का मामला सामने आया है जनपद में ग्राम पंचाय चुनाव के नामांकन का आखरी दोर चल रहा है जिसमें वोटर लिस्ट उपलत कराने के नाम पर अधिकारियों की नाक के नीचे करमचारी उमीदवारों से अव्वैद वसूली कर रहे हैं प्रधान पद और पंचाय सदस्यों से वोटर लिस्ट उपलत कराने के नाम पर जिला निर्वाचन विभाग के करमचारी द्वारा सौ सो रुपए की वसूली की जा रही है। इतना ही नहीं नोड यूस पर भी पैसे लेने का मामला सामने आया है। जिले के 11 ब्लोकों में होने वाले ग्राम पंचाय चुनाफ में अगर वसूली का हिसाब लगाया जाए तो यह आंकडा करोडों में पहुंचेगा। अपना काम काल ला है तो वह सौब मामला से भी देने पड़ेंगे। अच्छा कित्ते लोग लिश्ट नहीं प्लवाने के लिए आ रहे हैं। इन्हों ने कहा कि एक रुपईया प्रती पेपर के हिसाब से लिस्ट उपलत कराने का पैसा लिया जा सकता है। जबकि निया मनु लिश्ट उपलत कराने के नाम पर कोई पैसा नहीं लिया जाना चाहिए। हम तो पुब्लिक की हमदर्दी में यहां से प्रिंट निकल वा रहे हैं। अब जब कि आप हम रसीद कड़वाएं तो आप रसीद देंगे।